आप सभीक और नर्सिंग विद बीनुस सार यूटूब चनल में स्वागत है आज हम डिसकसन करेंगे उडिशा ट्रिपल सी नर्सिंग ओफिसर का जो एक जाम हो था 7th February 2021 को उचका हम डिसकसन करेंगे साल्व एमसी क्यू इस एक्स्पलानेशन से शुर्बात करने से पहले ओके तो पहला क्विश्चन देखले हैं यूरीन सेंपल फर कल्चर इस क्लेक्टेट फ्रॉम ट्वेंटीफोर आवार सेंपल मिर्श्ट्रीम यूरीन वो दे एंड भी नॉन अब देखले किसलिए कॉल्चर के लिए कॉलेक्ट किया जाता है ट्वेंटीफोर आवार सेंपल मिर्श्ट्रीम यूरीन वो दे एंड भी डी ओप्शन में भूला गया है नॉन अब देखले सो पुडियो राइड रांस्पोंस इंद चाड़ बोक्स सही अंसार पूट अप करी यहां पर ओगे यू अल हैब टू यहां पर आप सभीको याद रखने है बी अंसर भेगोर ओगे गितांजली, जूतिर्मोई, नलीनी, जान्नवी, प्रमिला, दीप्ती, कामिनी, दीपिका, तन्मोई ओगे ओल आर गिविन दो राइड अंसार ओगे मिरिष्ट्रीम यूरी इसको M, S, U बोलकी भी बोला जाते है मिरिष्ट्रीम यूरी इसको M, समझ में आगया एंसार उड़ी दो B ओप्षन, वेरिगोर संगीता अल्सु गिवें दो राइड अंसार ओगे अल्लिन वान अल्सु गिवें दो राइड अंसार नाव विल कॉम बेक तु नेस्ट कुशें फिच अब दो फॉल्विन ट्रीजर्वेटिव इस बेस्ट प्रीजर्वेटिव फर उरीन सेंपुल उरीन सेंपुल के लिए बेस्ट प्रीजर्वेटिवेजन कौन सा है A अप्षन में टल्विन, B अप्षन में तायमल, C अप्षन में कॉन्ट्रेंट सेट है कॉन्सेंट्रेटेड हाइड्रो कॉल्री एसीड डी आप्षन में अल अब दा एवग शो पुडियो राइड अंसर इंग चाड़ बग, सही अंसर पूट अप करे अगर आप लोगोंने वीडियो को लाइक नहीं के तो जरूर लाइक करे बेस्ट प्रियोर्वेटी वेजन यूरिन सेंपूर के लिए कॉन्सा होगा पट्टूल वीदा बेस्ट प्रियोर्वेटी वेजन यह हम डिसकाशन कर चुके हैं स्पेसिमेन कोलेक्शन में हम अलड़ी डिसकाशन कर चुके हैं best preservative for urine sample तो यहां पर सही answer होगा यह option tolue in इसको जरूर याद रखो best preservative वेजन है tolue in you all have to remember this answer होगी दो A option very good question लाता now we'll come back to next question देखेंगे पर्टी दो color coding of nitros oxide cylinder nitros oxide cylinder का color coding क्या होगा A option में red B option में French blue C option में black and white shoulder D option में black शो पुडियो right answer इंगर चाड़ बक्स सही answer put up करी पुडियो right response nitros oxide cylinder के लिए कौन सा color coding है यह question उडिशा triple SC nursing officer का जो exam होगा था 7th February 2021 उस्टाइमें question का question पुछा था तो यहाँ पर answer कोंसा होगा French blue very good यहाँ पर सही answer कोंसा होगा B option अगे आप स्वभीने सही answer दियें तिलोत्तमा प्रमिला दिव्या पुष्वलता जान्वी तन्मई कुमारेशके नलेनी उर्सिकेश गितांजरी भुदानुं प्रमिला अलेन्वान प्रग्यां सोदीप्ता दिप्ती तुलेश्युरी जोतीमोई जोशोगंती सालीनी संगीता कामीनी All have given the right answer Now we'll come back to next question स्टेरिलाइशन अपे फ्यक्जिवुल फाइप्र अप्टिक ब्रोंकोस्कोप इस डॉन ब्रोंकोस्कोप को किसमे स्टेरिलाइज किया जाते है ब्रोंकोस्कोप जो है फाइप्र अप्टिक में बना हुआ है और यह फ्यक्जिवुल भी है इसको किसमे स्टेरिलाइज किया जाते है यह आप्टोक्लेविन बाई अल्ट्रावालेट रेज एथिलीन अक्साइड गया है डी आप्शन में बुला गया है टू पॉर्षन ग्ल्ूतिराल डी हाइद तो यह आप आप अधो रेमबर भ्रोंकोस्कोप जो है बेसिकाली हमें सहां याद रखो अगइ एथिलीन अक्साइड में भी किया जाएगा ग्ल्ूतिराल डी हैड में भी किया जाएगा फ्लोक्लोट फरमालीन यहाँ पर एथिली नक्साइट इसको जरूर याद रखो एथिली नक्साइट को प्रिफरेंस दिया जाएगा तो यहाँ पर एथिली नक्साइट अगर एंडोस को बोला होगा तो 2% एंडोस को अगर बोला होगा then your answer will be the 2% ग्लुटेराल दिया है then your answer will be the 2% ग्लुटेराल दिया है you all have to remember this समझ में आगे हैं? अगर एंडो सको पूछेगा तू 2% Glutal Diade अगर ब्रोंक पूछेगा एथिलीन अक्षड लिखा है तो ETHLES-DADE देना है अगर 2% Glutal Diade घेना है Okay, as far the option you have to put your right answer but the difference will be given to ETHLES-DADE Okay have you got it? Now we will come back to the next question human anatomical waste will be discarded in human anatomical waste will be discarded in कौन सा color bag में discard किया जाएगा yellow color plastic bag, red color plastic bag, white color bag, उसके बाद blue color bag शो पुडियो right answer इंद 4 बोक्स पुडियो right answer इंद 4 बोक्स तो यहाँ पर सही answer दीजिये अगे, what would be the right answer here, answer with the yellow color plastic bag, very good अपसो भीन सही answer दीएं है, तनमई, दीपिका, सस्मिता, कलपना, पिया दर्शनी, तलर्ट दतिका, गोकी, all have given the right answer, very good अगे, answer with the E, आँशन दो नर्माल लेकोसाइट काउंट इन हिमान ब्लोडी जेवाऊ ओगे, 4000 to 5000 पर कीवी केमेमा ब्लोड, 3000 to 10,000 पर कीवी केमेमा ब्लोड, 5000 to 11,000 पर कीवी केमेमा ब्लोड dee option ना बोला है, 150 to 4000 पर कीवी केमेमा ब्लोड ए लेकोसाइट काउंट का मतलब आपको पुछा है, TLC काउंट टो टाल लेकोसाइट काउंट टो टाल लेकोसाइट काउंट तो यहां पर सही अंसर कॉन्सा होगा जिनोंने C अप्सन दिये हैं जिनोंने C अंसर दिये हैं दियार अंसर इस कॉरेक्ट वान कामिनी दिप्ती उसके बाद कुमार हैसके बेरी बुट जिनोंने C अप्सन दिये हैं दियार अंसर इस कॉरेक्ट वान तोट्टा लीकोसाइड का मतलब यह मुस्ट अप्टू रियां बोजिशन यह 4,000 तो 10,000 पर कीवी केमेम अब बलड भी बोल चक्ति हो ओके यू कन से 5,000 तो 11,000 पर कीवी केमेम अब बलड भी बोल चक्ति हो ओके बोद दो वेल्यू आर क्रेक्ट बोद आर क्रेक्ट यह ओके बोद आर क्रेक्ट वेल्यू अभली, यू आरeur थी एल्ड वेल्यू बट यहां पर आपको यह जो जो बला है एंसर ची एंसर प्रियू पर सिन्यू अप्ट इंटर डवीट र्ट रींट अंद आर सिविल विज एल्यू … इखमझल विज च, king 04 neshe EDD का मतलब क्या है तो फुल्फरम अब EDD, तो क्यों से आप calculate खरेंगी? last day of first period plus 280 days last day of last menstrual period plus 280 days first day of last menstrual period plus 200 days D option में बोला है first day of last menstrual period plus 280 days plus 7 days so what could be the right answer here example आप ले सकते हैं suppose किसी का अगर February 10 है February 10 है या February 10 है तो इसमें क्या एड करना है 9 months देड करिए 9 months 9 months plus 7 days you must have to add here then you will get the answer here यहां पर आपको answer कौन सा मिल जाएगा answer होगी कौन सा होगा पट्टूली दो right answer here you are left to put here सेही answer इसका क्या होगा those who have given the D option their answer is correct one their answer is correct one first day of last month to add period of love to 80 days plus 7 days you must have to re-embray देखो यहां पर February उसके बाद March February, March, April, May, June, July उसके बाद अगस्ट, सेप्टेम्बर, अक्टोबर, नॉवेंबर अगे नॉवेंबर आ गया अगे नॉवेंबर महिना अगे नॉवेंबर यह अलेडी 10 है उसमें आपको कितना एड करना है? 17, तो 17 November होगा अशर उली दो 17 November होगा अगस्पक्टेम्ट बेही वरड इड क्टोर एक्टेम्ट अद अगे आऄ दो नियुमुमं पकेक्टेम्ट है ऊब नण्यक्राइस ग्टुन दखेंग अगे नाव, विलीनित्ः कुशेन देखेंगे वर और non-pregnant utrosin and adult, already non-pregnant है, non-pregnant का क्या है utros है, especially that adult, तो उसका normal size कितना होगा, length पुचा है, width पुचा है, thickness पुचा है, 7.5 x 2.5 x 1.5 cm, 5 cm length, 2 cm width, 1 cm thickness, 12.5 cm length, 10 cm width, 2.5 cm, इसका थिकनेस पुछा है D option में पुछा है 7.5 cm length, 5 cm width, 2.5 cm, ओकी उसका थिकनेस है तो यहाँ पर सही answer कौन सा होगा, very good, okay, कामिने भुसी के, सौलिन वान, सीबराम, okay, जिनोंने D option दिये हैं, their answer is correct one, you must have to remember this, answer without D, very good, those you have given the right answer, okay, okay, हमें सही याद रखो, value जो होता है, that will deeper, from books to books, deeper करता है, okay, जो आपको दिया है, okay, option में जो दिया है, पहले आप जैसे आप बूलते हैं, okay, जैसे एक उमेन का हीमोगलोवी लेवेल होता है, 11.5 से 15, okay, 15 ग्राम परसंटेज बुलके बोला जाते हैं, इनके सोब, female हीमोगलोवीन का परसंटेज, male का 12.5 से 16 ग्राम परसंटेज बोला जाता है, okay, ग्राम परसंटेज इनके सोब, male बोलके बोला जाता है, okay, that value will be deeper, 12 बोला जाता है, okay, either that will be 16.5 बोला जाएगा, okay, so that will be the deeper from books to books, but whatever the option has given you, according to that, you have to answer that question, okay, now we'll come back to next question, which of the following can be detected by benedict test in a urine sample, okay, urine sample दिया गया है, जब आप benedict solution उसमें डालेंगे, जब benedict solution जब डालेंगे, तु आपको किसका पताच चलेगा, मिन कौन सा particular content को आपको identify कर पाएंगे, test कर पाएंगे, protein, bile salt, glucose, उसके बाद, ketone, so how to be the right answer here, very good, okay, जोसोबंती कुमारेश के उसके बाद, okay, सिबराम, okay, मांसी, पुष्चलता, okay, हुषिके, शलतिका, कलपना, प्रमिला, all-in-one, संगीता, भुदानों, नेहा, okay, यहां पर सुधीता अल्शू गिवेंदो राइडन्स है, okay, glucose will be the right answer, very good, glucose yoga, now we'll come back to next question, for effective sterilization, steam and autoclave should be a pressure of 15, pound per square inch, okay, LV होगा, okay, आपको बोला है, autoclave के बारे में, autoclave, okay, autoclave में pressure कितना रहेगा, बोला है, 15 LV, LV का मतलब pound, four square inch रहेगा, okay, pressure, उसके बाद आपको time कितना दिया है, time दिया है, 30 minutes, तो temperature कितना होगा, okay, what will be the temperature, okay, 100 degree centigrade, 110 degree centigrade, 121 degree centigrade, 131 degree centigrade, so, what will be the right answer, हमें साह याद रख्ये इसको, you must have to young position, okay, you must have to, 121 degree centigrade, very good, आप सभीन साही अन्चार दिया है, यह important question भी है, कोई भी, okay, exam के लिए, you must have to young position, 121 degree centigrade, very good, आप सभीन साही अन्चार दिया है, okay, now we'll come back to next question देखेंगे अभी, the angle of the syringe and needle for intramuscular injection, कोई पेसेंट को आप intramuscular injection दे रहे हैं, तो कितना degree में देना चाहिए, 90 degree, 45 degree, 15 degree, 10 degree, so, what will be the right answer of this question, okay, who will give the right answer, हमें साह याद रोखो, intramuscular के लिए कितना दे जाते हैं, उसके बाद, subcutaneous के लिए, 32, 45 degree, okay, intradermal के लिए 10 to 15 degree, intravenus के लिए 25 degree, okay, intramuscular के लिए 90 degree, very good, आप सभी न सही अंसर दिये हैं, all have given the right answer, 90 degree, okay, all have given the right answer, okay, very good, very good, okay, आज का जैसा session चल रहा है, call person भी उसी साब से session चलता रहेगा, continue आप जब, आपका जब तक mission complete नहेगा, तब तक यह mission जाली रहेगा, आने वाले नर्सेट के exam के लिए इंपोटेंट रहेगा, तो उसी साब से आपको जाली, वागे आप जो भी जो कर रहे हैं, जो practice कर रहे हैं, इसको practice को जाली रखे, ज़रूर आपको success मिलेगा, वागे, जब struggle आप नहीं करेंगे तो आपको progress नहीं मिलेगा, इसलिए struggle करते रहे, इसी टाइम, आपका 100% दीजिए, you will be sure success, so you must have to deamburgation, now we will come back to next question, while measuring blood pressure, in upper arm, the chest piece of stethoscope is placed over which of the following artery, आप क्या करेंगे, blood pressure major करेंगे, कहां पर करेंगे, upper arm में आप करना है, upper arm बोला है, तो जो stethoscope का chest piece है, stethoscope का क्या है, बोला है, chest piece है, ओके, ओ chest piece को कौनसा artery में, उसको place किया जाएगा, उल्नार artery, रेडियर artery, ब्राकेर artery, एकजिलारी artery, very good, very good, गितांजरी, पुष्वलता, प्रियोतर्चनी, चंपावती, अरुंधती, पंचमी, लतिका, तन्मई सस्मिता, जोसोबंती, सालिनी, दिव्यभारती, स्वरुपा, दिपिका, साइक्रिस्ना, all in one, जाम्नावी कामीनी, आजिए, लेट की इसलिए, प्राकेर लाररी सरहर कि अंतरु करें लाटने, लाल कि भार टने, साइश प्राकेरी, एकृआर कि यैदरर्चनी, अगर एकग को बेड़ टाइम के धाया जाता है तो कॉन्छाा कोडली इंस्ट्रोक्शन यूज़ करेंग्या, यह कृयान में में OD, C option में HS, D option में AC, आप संजी की में OD साथ AAAC nursing officer recruitment exam का exam दे रहा हूं, उसी इसाब से आप लोग answer दीजिए, वगे आपको लोग की इतना question का answer में दे पा रहा हूं, I am giving him my 100 position, I have written this much of position, out of that number of position I have given 30 या 50 जितना number होगा according to that you have to county, तो यहां पर कॉंछा होगा, अगे, तो यहां पर answer होगा C option, very good, HS का मतलब होता है लाटिंटर होरा सुमीनी, होरा सुमीनी, अगे यह अक्टूर यहां बर्देशन, इसका मतलब होता है at bad time, at bad time, you have to यहां बर्देशन, समझ में आगया, AC का मतलब होता है before meal, AC का मतलब होता है before meal, OD का मतलब once a day, once a day, SOS का इवी नेसेसेरी, इवी नेसेसेरी, अगे, इसको जरूर याद रगे, समझ में आगया, now we'll come back to next question देखेंगे अगे, answer रवी दो C option, Where does catheter inserted through, for left-sided cardiac catheterization, left-sided cardiac catheterization में, अगे, catheter को काहा, कौन सा भेन में या कौन सा आट्री में insert किया जाते है, शो, पुडियो right answer इंद चाड़ बोक्स, चाड़ बोक्स में put up करिए, क्या होगा, पुडियो right response इंद चाड़ बोक्स, सही answer पुड़े, NT की बुटा दे भेन, B option में बुला क्या, रेडिया दे भेन, फिमुराल आट्री, फिमुराल भेन, शो, पुडियो right response इंद चाड़ बोक्स, सही answer पुटप करिए, क्या होगा, तो यहाँ पर that answer रुभी दो very good, आप सभी ने सही answer दे रहें, all are giving the right answer, क्या होगा, C option दे रहें, फिमुराल आट्री, क्या होगा, right, अगर right-sided होता, तो हमेशा याद रखना है, right-sided होता तो pulmonary artery, you must have to remember this one, okay, answer रुभी दो, फिमुराल आट्री, have you got it? left-sided है तो इसलिए, फिमुराल आट्री, okay, हमेशा याद रखना है, अगर right-side of the hard होता, right-side of the hard होता, okay, right-side of the hard होता, then that should be inserted through band, that should be inserted through band, इसको जरूर याद रखे, समझ में आ गया, now we'll come back to next question, which of the following vitamin enhances blood clotting, okay, कौन सा vitamin enhance करेगा blood clotting, enhance का मतलब increase, okay, increase vitamin K, vitamin B, vitamin C, vitamin A, vitamin K को phyloquinone, बोलके बोला जाता है, phyloquinone, okay, vitamin B का आपका B1, B2, B3, B5, B6, B8, B9, B12, इसी साब जे vitamin B complex का आएगा, उसके बाद vitamin C, okay, ascorbica C, उसके बाद vitamin D, retinol, okay, तो यहाँ पर सही अंसर कौन सा होगा vitamin K, इसको यह anti-hemorrhagic vitamin बोलके भी बोला जाता है, anti-hemorrhagic vitamin, you must have to re-embodition, anti-hemorrhagic vitamin, you all have to re-embodition, have you got it, now we'll come back to next question देखेंगे, okay, needles, syringe, culpals, blades are disputed in black bag, blue bag, yellow bag, red bag, कौन सा bag में needle को dispute किया जागा, syringe को dispute किया जागा, culpals को dispute किया जागा, blades को dispute किया जागा, इसका मतलब shark, okay, shark, जितना है सब shark है, तो किसमें आपको dispute करेंगे, black bag, blue bag, yellow bag, red bag, so how to do the right answer variable, जोसोबंती कभिता, सस्मिता, कुमारेशके, पुष्छलता, अगे, आंजेल वाल, उसके बाद जोसोबंती, जान्नवी, सोदीपता, रितुराणी, अरुंधती, प्रमिला, देव्यभार्ती, तन्मय, प्रग्या, पुष्छलता, तिलोत्तना, तंचमी, मांची, अगे, उसके बाद सुभं, तुलेश्वरी, पेंकी, संगीता, जान्नवी, कल्पना, गितांजली, प्रियादर्शनी, रेक्षोना, अगे, अलेव गिवें दो राइड रेंस, सुभं अल्सु गिवें दो राइड रेंस, ब्लू बेग होगा, बेरी बुट, इसको जरूर याद रगए, Now we'll come back to next question, for what purpose पारफिन बात इचीओ, किस पारफिन केले पारफिन बात व्यभार किया जाता है, A option में बुला है, born, B option में बुला है, rheumatoid, arthritis, abdominal distance on D option में बुला है, Okay, ED मा, शो, पुडियो राइड अंसार, इंद चाड़ बुल, सही अंसार, पुट अप करिए, Okay, तो basically हमेशा याद रगए, अंसार यहाँ पर कॉंसा होगा, Rematoid arthritis is very good, Okay, प्रज्या, कल्पना, जान्नवी, रेक्षोना, गितान जरी, शालीनी, प्रमिला, जोसुरुंती, Okay, all are putting the ridence, अरुंदती, रितुराणी, लतिका, दिप्ती, Okay, मांसी, पंचमी, दिभ्या, Okay, अंजल, Okay, उसके बाद कभीता, All are giving the ridence, Rematoid arthritis, Okay, यह क्याँकर, its warm temperature means to provide relief from arthritis pain, Rematoid arthritis का जो pain होता है, इसको relief कानेगे, या sore joint होगिया, या sore muscle होगिया, Okay, उसको mean comfort provide करने के लिए, this will be indicated, you must have to be able to see, Okay, have you got it, answer with the B option, The normal platelet count in human blood is about, 70,000 to 90,000 per cubic mm of blood, B option में बोला है, 1.5楽 2,000 और 1.5,000 to 3,500,000 per cubic mm of blood, B C option में बोला, 50,000 to 3,500,000 per cubic mm of blood, D option में बोला है, 4,000 to 11,000 per cubic mm of blood, तो पुरियो राइड अंसा इंद चाड बॉक्स, सही अंसा उट अप करें, इसी साब से हर दिन क्लास continue रहेगा, पहले हम continue कर लेंगे, जीतना पहले का कुशन था है, उसको पहले complete करंगे, उसी साब से विल कॉंटिन्यू, ओके, आवर मीशन, ओके, so that you can achieve your मीशन, ओके, तो हमें साइ याद रखिए, जो नर्मल प्लाटिलेट्स काउंड होता है, 1.5 लाक्स से शुरूबात करके, 4 लाक्स पर कीवी केमेमा ब्लॉड होता है, ये एक्चुली इन जेनराल, ये एक्चुली इसका राइड विल्व है, बड़ आपको यहाँ पर 4 लाक्स मेंसों नहीं किया है, so here the answer भीदा, कॉंसा होगा, B अप्शन, ओके, इस कुश्चन वीफोर नर्सिंग अप्श्र कुश्चन जो पुछे थे, ये एक कुश्चन पुछा है, ये कुश्चन उसी कुश्चन है, जो 7 फेबुआरी 2021 में जो एक्जाम हा था, उस कुश्चन को आज हम डिसकासन करें, दो देन इस कुश्चन को हम डिसकासन करेंगे, then we'll come back to practice session हम डिसकासन करेंगे, तो यहां पर अंसार होगा B option, कोई बाद नहीं डियोर, कुमारेस के कोई बाद नहीं, अगर आप क्राग नहीं की हैं, तो जरूर आपका क्राग करेंगे, इस टाइम आपका 100% होगा, खाली मेहनत करते रहे, जो मेहनत करता है, मेहनत का फ़ल जरूर मिलेगा, इसलिए मेहनत करते रहे, ओगे, you have to remember this one, you have to remember this one, स्टेरिलाइशन अब एंडोस्कोबी डान, बाइ अटोकिले भीन, बाइ अल्ट्राभावलेट रेज, बाइ 2% फिनल, डी अप्सन में बाइ 2% ग्लुटिराल दिगाई, शो, पुडियो राइड अंसार इंद चाडबो, पुडियो राइड अंसार इंद चाडबो, सेही अंसार उटप करे, अगर आवलोगने वीडियो को लाइक नहीं कितो जरूर लाइक करे, सियार करना अमवा दोले, शो पुडियो राइड अंस्पोंस इंदर चार अबस सही अंसा उटाप करें कॉन्सा होगा बाय टू पोर्शन ग्लुट्राल लिएड वेरी गुड अगे यू मस्ट अप्टू एम बोर दीशान अगे डेफिनाइली डेफिनाइली ड्रियोर मैं already ECG का part 1 पढ़ा चुका हूँ ECG का part 2 पढ़ा चुका हूँ ECG का part 3 भी पढ़ा चुका हूँ उसके बाद में हम image based ECG पढ़ेंगे जिसमें आपको पता चलेगा यह P-Wave कौन सा है Q-Wave कौन सा है Q-T interval कौन सा है PR interval कौन सा है इसकी बारे में सब आपनों को बताऊंगा okay so no need to be worry ECGG don't be okay पानी गेवाब दार ECG तो यहाँ पर अंसार होगा D option all have given the right answer now we'll come back to next question देखेंगे at what time blood samples should be collected from the patient with malaria okay patient only malaria है बुला है when the temperature is normal when fever is started after taking a meal add the high level of fever कौन सा condition में okay mean कौन सा time में हमको time क्या करना है blood sample collect करना है before starting of anti-malarial drug before starting of anti-malarial drug okay या कोई भी antibiotic स्टार्ट करने से पहले हमको blood clot collect करना है okay so always you have to remember B answer very good पुष्चोलता उसके बा यसोबंती चोके संतोसिनी संगीता तिलोत्तमा लतिका तन्वाई उसके बा दीप्ती ओके all have given the right answer very good अगे जिनोने B option दिये है दिया रंशारी 100% correct okay you must have to remember this one now we'll come back to next question the term used to describe blood in the urine blood in the urine glycosuria, hematuria, pyuria, albiminuria glycosuria का मतलब glucose in the urine glucose in the urine pyuria का मतलब होते पस in the urine अलबुमीन अगर urine में आ रहा है तो समझ जाओ albumin albumin इंद यूरीन okay, albumin अगर आ रहा है तो समझ जाओ kidney is fully damaged okay यहाँ पर सही अंसार कौन सा होगा B option, hematuria everyone has given the urine which blood group is known as universal donor universal donor किसको बलाएगा O blood group, B blood group, A blood group B blood group, B blood group हमें साही याद रखो RBC का surface में जो antigen रहता है okay, RBC का surface में जो antigen रहता है okay, उसी हिसाब से नोमेंक्लेटर किया जाता है यह A blood group है, यह B blood group है, यह O blood group है, यह AB blood group है अगर RBC का surface में अगर A antigen है तो A blood group होगा okay, समझ में आगया A blood group अगर antigen, B antigen है B blood group okay, B blood group होगे, B blood group होगे, याद रखो B blood group अगर बोत A antigen है A है, B है, और B भी है इसका मतरप AB blood group इसको जरूर याद रखो O blood group में क्या होगा कोई भी antigen आपको देखने को नहीं मिलेगा तो याँ पर सही अंसार कौन सा होगा O blood group इस universal donor okay, you must have to ember nation okay not should we ever have there क्वई चबद फोलेंगी medication is never given never given बोला है directly intravenously it is safety alert direct up push नहीं करेंगे okay, direct up IV नहीं दे सकते हैं कौन साथ रखको जिसको बोलोस्डोज बोलकी भी बोला जाता है बोलोस्डोज आप नहीं दे सकते हैं काल्सियम, ग्लुकोने, डेक्स्टोज, लासिक्स, पुटास्वम, कुल्राईट शो, पुडियो, राइड अंसार इंद चाडबग पुडियो, राइड अंसार इंद चाडबग सही अंसार पुटब करी हमें सार याद रखिए, बेरिगोट दोजवार रिवामबवरी KCL, पुटास्वम, कुल्राईट इसको कभी भी डारेक्ट नहीं दना है, पेसेंट को एरिद्मिया हो जाएगा यू मस्ट एब टू रिवामबवरी KCL, पुटास्वम, कुल्राईट 500 मिलिग्राम अपे ड्रगी अडर, आको कितना अडर हुआ है? 500 मिलिग्राम अडर हुआ है 500 मिलिग्राम अडर हुआ है, आपके पास कितना सपला है? 1 ग्राम पहले एक्चली जो कुश्चन में दिया है, सेड सी में, सेड सी में जो आया था ओगे उडिसा ट्रिपल सी, नर्सिंग अफिसर में, कुश्चन में, उसमें दिया था वान मिली ग्राम लिखा था, जो की एक्चुली नहीं है। वहाँ पर क्या लिखना चाहिए? 1 ग्राम होना चाहि h बढ़ यहाँ पर 1 ग्राम लिखा था तो इसके बावेसी घ्रेस मार्क मिला है। तो यहाँ पर मैं उसु क् Church करके लिख दिया हूं 1 ग्राम वान ग्राम का आपको कितना देना है कितना टाबलेट देना है 0.5 टाबलेट 1 टाबलेट 1.5 टाबलेट 2 टाबलेट ईसलिए होमें साथ जब भी आप लोग एंसर देंगी कुश्चन को ज़रूर पढ़िए क्योंकि कुश्चन जो प्रीप्यार करते हैं कभी-कभी क्या होता है टाइप करने के दोरान वोगे रम-मिन लेटर इदार उदार हो जाता है जिसके वशा से आपका जो पुश्चन देने बाले होंगे उसके वशाप कन्फूज हो जाएँगे इसलिए question को जरूर पढ़िये उसके बाद एंसार देए आप जितना भी नलेजेश हो आपके पास जितना भी target है का पुरा mind में याद रख लियो या जितना भी भूख से याद रख लियो उसके बाद भी question आपको पढ़ना है कुस्चेन पड़ो उसके बाद एंसार देना है जो रोड़िसको याद लगो उसके बाद आप सक्सेस हो पाएंगे अगे, have you got it? Now we'll come back to next question Which of the following drug that was a expulsion of the gas from the intestinal tract कौन्सार ड्रोग्स देने के बाद? अगे, में इंटेस्टाइन से gas expelled हो जागा लाक्जेटिव, काथार्टिक्स, कार्मीनेटिव, आश्ट्रिन्जेन शो पुड़ियो राइड अन्सार इंद चाडवः सही अन्सार पुटप करिये अगे, पुड़ियो राइड अन्सार इंद चाडवः सही अन्सार पुटप करिये यहाँ पर सही अंसार होगा कार्मीनेटिव बेरिगोट ओके जोसोबंती गिवन दो राइड होगी उर्बसी पुष्टलता ओके सालीनी बेरिगोट ओके प्रामिला बेरिगोट मांसी तुलेशचरी ओके all are given दो राइड होगी ओके कार्मीनेटिव ब्रोक्सार काम किया है यह इंटेस्टेन से ग्यास को एकस्पेल्ड करेंगा ओगे ब्रेक्षोना कुमारेस के अल्शू गिवन दो राई राज्ब्स फ्रोजेन डीपीटी फ्रोजेन डीपीटी वेक्सिन शुड़ भी brought to room temperature before you, discarded, allowed to melt before you, second thoroughly before you Okay, कौन सा वेक्सिन को heat sensitive vaccine बलके बोला जाता है Heat sensitive vaccine Heat sensitive vaccine हमेसा याद रखो polio vaccine Okay, polio vaccine Okay, polio vaccine जिसको OPV बलके बोला जाता है हमेसा याद रखना है Minus 20 degree Okay, centigrade में इसको स्टोर करके रखा जाता है Okay, तो याँपर रणसार कौन सा होगा Discard Okay, B answer इसार इसार राइड रणसार Those are giving B answer, their answer is correct one जोसोबंती कलपना संगीता लिजारानी निवेदीता रेक्सोना संगीता दीप्ती कभिता उसके बाद पुष्वरता पुषिकेस उर्वसी कुमार इसके Okay, all have given the right answer here B is also given the right answer Tuleshwari, Panchami, Tanmai Okay, all have given the right answer What do you mean by systolic blood pressure? Systolic blood pressure का मतलब किया है इसका SABD कहा होगा ASBP You can write like this also The pressure within the artery during dilatation of the left ventric The pressure within the artery is during contraction of the left ventric Okay, heart diagram काल सकते हो यह heart है संगे Okay, यह आपका right atrium Okay, this one is the left atrium This one is the right ventricle This one is the left ventricle Okay, क्या बोलाया This one is the trichospirical This one is the bicospirical यह आपका pulmonary artery यह आपका pulmonary vein यह आपका superior भेना का भा यह आपका यहाँ पर inferior भेना का भा IBC Okay, यहाँ पर IOT Okay, क्या बोलाया? Contraction of the ventricle बोलाया Okay, contraction of the ventricle का मतलब जब right ventricle contract करेगा Okay, so पुड़ियो राइड अंसार इंदो चाड़ वर सही अंसार उटब करेगा पाट्टूर बीदो राइड अंसार पाट्टूर बीदो राइड अंसार Okay, so यह प्टू दियांबर यह आपका Okay, myelography का मतलब है X-ray story of the spinal cord X-ray story of the spinal cord इसको ज़रू याद रहे उसके बाद Colicistography का मतलब क्या है Colicistography का मतलब है Okay, X-ray procedure used to evaluate the gallbladder Okay, X-ray story of the gallbladder Gallbladder You must have to EMblevision तो यहाँ पर से अंसार कॉंचो गा Salpingo Graphic Okay, you must have to EMblevision D option, very good Sasmita, Pushulata, Lijarani, Kalpona Okay, Suskiva, Sangeita, Kavita Okay, All-in, Pinky, Jotirmoy, Tuliswari, Champa, Vati All have given the right answer Which position is used in laparoscopics realization Laparoscopics realization के लिए कोन सा पोजिशन व्यभार किया जाएगा Female should be placed in lithotomy position Left lateral position, supine position उसके बाद बोला गया है Niche position Laparoscopic Okay, sterilization Laparoscopic Sterilization So, पुर्योर Ride answer इंद चाड़ बोक्स सेही answer पुटाप करे Okay, मैं इसका मतलो Permanent Barth Control Permanent Barth Control Okay, फेलोपेंटी को क्या क्या जाएगा आदर अफ्टरेट क्या जाएगा ये रिमूब क्या जाएगा Okay, further या future pregnancy को Okay, so, पुर्योर राइड अंसा इंद चाड़ बोक्स सेही answer कोंसा होगा What will be the right answer here? What will be the right answer here? You must have to remember here अपको याद रखने है Supine position Okay, you must have to remember this Supine position You all have to remember this Answer with the supine position Okay, laparoscopic relation जो किया जाता है Supine position में किया जाएगा Okay 40 तो इंस्ट्रूमेंट सोन विरो Okay, आने बाले जो भी ये जो पहला Okay, आज है 7th March Okay, उसके बाड 8th March Okay, ये दोनो दीन आपका प्रिभियोस ये और का Okay, MCQ डिस्कोसन कर रहे हैं उसके बाड 9th March से 9th March से आप लोंको इंस्ट्रूमेंट कर रहेगा इंस्ट्रूमेंट कर रहेगा तो बार्थ कोंडोर टावलेट कर रहेगा पील जो डिफरन्ट आपका पील है Okay, जीतना जैसा परमाड में है पुश्चन जो आया था जैसे सिलावोस था एकोनिकुदेट विहप्टू डिस्कोस होगी इवरेथाल डालेक्टर, ट्राकेल डालेक्टर, इनुरिजीम लिडी, नौन अब दैवो तो याँपर सेजन्चार कोंचा होगा Okay, पिंकी, लिपिका, प्रमिला, लिजारानी, प्रज्या, दिप्ती, दितुरानी, चंपावत्ती Okay, कभिता, अंजली, जोसुवंती, सालिनी, कुमारेषके, कलपना, उर्भशी, खुर्शीकेज, सश्मिता, जान्वी, सुदीपता, अल आप गिवन दर राइदंचा Okay, अभिता, पता नहीं चलाएद यर, तिल दर रोल नुटिफिकाशन अजली गवन, Okay, once it will come, definitely I will inform you So, before coming of that notification, we must have to prepare ourselves to do best our result in the examination So, यहाँ पर एंसर होगा, B होषण, टर्चियल डियारेटर होगा, very good, okay, everyone has to re-emब दिश्ण Now, we'll come back to the next question, the most common sight of occurring, Peptic Ulcerine Stomach Pyloric person, Cardiac person, Isophageal person, Body of the Stomach So, पुडियो राइद अंसर इंदो चाड़व, सही अंसर पुटप करिए अगर आप लोगने वीडियो को लाइक नहीं के दो जरो लाइक करिए, सियार करना मद होले Okay, कोमारेश के विशा nursing officer कर निकले वाला है सा, निकले वाला है सा Okay, अवरी तक तो नहीं आजाये notification, once the notification will come, definitely I will inform you So, before that we must have to prepare ourselves, so that we can easily crack that examination Here the answer is the pyloric portion, here the answer is the pyloric portion, you must have to remember this one, very good Patient complaints of pain, patient क्या complain कर रहा है, pain complain कर रहा है, उसके बाद क्या है, readiness से, उसके साथ साथ स्वेलिंग है कहां पर है, injection side ही में, के साथ एप का injection side, IV दिया गया है, intravenor तो नर्स क्या करेगा, नर्स मस्ट, stop infusion and remove IV canula, start nasal oxygen, change IV tubing, and the solution, apply one moist pack to the radian area So, how to do the right answer, ओके, आप सभी ने सेही अंसर दे दिये हैं, ओके, stop infusion and remove IV canula, हमें साथ याद रग दिये, ओके, बेरी गुट, all have given the right answer All have given the right answer Placenta is the organ, ओके, लाइब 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 बोला जाता है Okay, placenta is the organ that provides exchange of nutrients and respawn between the mother and the fetus These developed by first month, third month, fifth month, seventh month So, what would be the right answer? What would be the right answer of this question? Then, तो यहां पर सही अंसर कोंचा होगा? Okay, you all have to remember यहां पर आप सभी कोई याद रखना है क्या याद रखना है? सही अंसर कोंचा होगा? Placenta कोई डेवलोबोगा? अंसर उडिदा? थाड मन यहां पर आप सभी कोई याद रखना है? You have to remember this अंसर उडिदा? थाड मन थाड मन यहां पर आप सभी कोई याद रखना होगा? Placenta is the organ that provides exchange of nutrients and weight loss between the mother and me यहां पर आप सभी कोई याद रखना होगा? यहां पर आप सभी कोई याद रखना होगा? Okay? Purposes of traction Purposes of traction include used in the treatment of fracture it helps to reduce muscle पाजम and contracture C आपसन में helps in internal reduction D आपसन में both A and B शो पुड़ियो राइड अंसर इंदो चाड़ बग सही अंसर पुटाप करें क्या होगा? Okay? What will be the right answer here? सही अंसर कौन सा होगा? Purposes of traction Traction का में अलड़ी आप लोंको हमेशा ही याद रखो Traction का एक कुश्चन जरूर आएगा Splint का भी जरूर आएगा Splint, Traction Okay? जरूर इसका एक तो कुश्चन जरूर आएगा You must have to young body Different types का आप Traction के साथ में Image based Traction बताया हूँ Splint के बारे में भी बताया हूँ Okay? जो आने बाले nursing officer recruitment exam के लिए Important होगा यहां पर रंसार होगा बोद A and B होगा एक क्लिनिक नर्स Prepare to administer MMR वेक्सिन To a 5 year old The nurse administer this vaccine Okay? MMR वेक्सिन कौन सारूर में दिया जाएगा पुशा है इए ओप्शन में intramuscularly इंद अंटेरो लाटरल आस्पेक्ट अचा है ठाये intramuscularly इंद डेल्टोर मुसल Subcutaneous इंद आउटोर आस्पेक्ट अपरान Subcutaneous इंद ग्लूटियल मुसल So what would be the right answer of this question? MMR वेक्सिन MMR वेक्सिन का रोट पुचा है MMR वेक्सिन का रोट पुचा है So what would be the right answer of this question? Okay हमें सा याद रोगी You must have to remember Answer would be the C Very good Subcutaneous ली दिया जाएगा Very good Aap सभीन से अंसर दियें C अप्शन Very good Very good All have given the right answer Okay That's all for the day See you tomorrow Hope you all enjoyed a lot Okay तो हम discussion करेंगे Call हम discussion करेंगे Remaining question उसके साथ साथ Math का भी हो जो question आया था उसको discussion करेंगे Plus English का question भी discussion कार देंगे तो इसी साब से आप लोग जरूर Practice करते रहे जरूर आपको success मिलेगा Okay कोई बाद नहीं जो practice करता है मेहनत करता है मेहनत करते रहे जरूर आप success होंगे इस विश्वास के साथ आज की session को हम यहां पर Okay End करते है Okay आपका ख्याल रखिये See you tomorrow With the remaining part of the URISA AAAC nursing officer That exam was conducted on 7th February 2021 Thank you very much to all Good night to all See you tomorrow Jai Hint Jai